हेलो एवरीवन, अभी मैं आपको EDU TERIA current affair जो VARSHIKANK 2022 1 मार्च 2021 से 1 अप्रैल 2022 तक जो नई आई हुई है मार्केट में, ये मैं आपके साथ डिस्कशन करूंगा। और इसके अंदर जो 1000 क्वेश्चंस हैं, प्रैक्टिस सेट जो हैं इसके EDU TERIA के, ये मैं आपके साथ डिस्कशन करूंगा। तो चलिए सबसे पहले पहला प्रैक्टिस सेट है, इसको मैं डिस्कशन करता हूं आपके साथ। आप देख रहे होंगे स्क्रीन के ऊपर जो क्वेश्चन हैं, ये पहला प्रैक्टिस सेट का है। तो चलिए सबसे पहले मैं ये डिस्कशन करता हूँ। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और बिना समय गवाए चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, यूक्रेन के जो राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर ज़ेलेंस्की, यूक्रेन के राष्ट्रपति व्लादिमीर ज़ेलेंस्की, इनको चेक रिपब्लिक चेक रिपब्लिक के राजकीय सम्मान से सम्मानित किया गया है। यूक्रेन के जो राष्ट्रपति है व्लादिमीर ज़ेलेंस्की, इनको चेक रिपब्लिक के राजकीय सम्मान से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस ये प्रत्येक साल 8 मार्च को मनाया जाता है। और 2022 का जो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस है, इसका जो थीम है gender equality today for sustainable tomorrow. Next है, जो केंद्रीय मंत्रिमंडल है हमारे भारत का जो केंद्रीय मंत्रिमंडल है, इसने विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी WHO के वैश्विक पारंपरिक औषधि केंद्र की स्थापना की मंजूरी दी है। और ये स्थापना जो होगा वो आयुष मंत्रालय के तहत होगा। आयुष मंत्रालय के तहत ये कहाँ पे होगा, किस राज्य में होगा, तो ये गुजरात में होगा। नेक्स्ट है माइक्रोसॉफ्ट, इसके सीईओ कौन है, आप अगर कमेंट्स में लिख के बताएंगे तो अच्छा होगा। माइक्रोसॉफ्ट के सी सॉरी माइक्रोसॉफ्ट भारत के अंदर सबसे बड़ा डाटा सेंटर स्थापित करेगा। ये किस शहर में स्थापित करेगा, तो ये हैदराबाद के अंदर स्थापित करेगा। नेक्स्ट है रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड, जो मुकेश अंबानी जी का है, रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड, ये भारत का सबसे बड़ा कन्वेक्शन सेंटर खोल रहा है। तो ये किस शहर में खोलेगा, ये मुंबई के अंदर खोलेगा। नेक्स्ट है डोनेट ए पेंशन पहल। डोनेट ए पेंशन पहल है, ये किस मंत्रालय का है, तो ये श्रम और रोजगार मंत्रालय का है, डोनेट ए पेंशन पहल। नेक्स्ट है, ये कुछ आ, पद वगैरह दिए हुए हैं और ये इसके अध्यक्ष के नाम दिए हुए हैं। तो आइए देखते हैं। FATF होता है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, इसके जो अध्यक्ष हैं टी राजा कुमार हैं, ये बिल्कुल सही है। दक्षिण कोरिया के नए राष्ट्रपति बने हैं ये यून सुक योल हैं, ये भी बिल्कुल सही है। और दक्षिण कोरिया का राजधानी कहाँ है, कैपिटल, दक्षिण कोरिया की कैपिटल कहाँ है, अगर आप कमेंट्स में लिखेंगे तो आ, कमेंट्स में लिखिए दक्षिण कोरिया की राजधानी कहाँ है। हंगरी की भी राजधानी लिख लीजिएगा कमेंट्स में, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन जो एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, इसलिए मैं आपको प्रैक्टिस करा रहा हूँ कि दक्षिण कोरिया की राजधानी, हंगरी की राजधानी अगर आप कमेंट्स में लिखेंगे तो आपको प्रैक्टिस हो जाएगा। देखते हैं, हंगरी की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है कैटलिन नोवाक, ये भी बिल्कुल सही है, तो इसका जो आंसर होगा उपयुक्त सभी हो जाएंगे। नेक्स्ट है, भारत का पहला गति शक्ति मल्टी मॉडल कार्गो टर्मिनल शुरू किया गया है। कह रहा है कि किस रेलवे जोन ने इसको शुरू किया है, तो पूर्वी रेलवे जोन ने इसको शुरू किया है। नेक्स्ट है समर्थ, ये समर्थ अभियान जो है महिला उद्यमियों को प्रोत्साहित करने के लिए, समर्थ अभियान जो है महिला उद्यमियों को प्रोत्साहित करने के लिए सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम मंत्रालय के द्वारा शुभारंभ किया गया है। नेक्स्ट है India global forum, India global forum इसकी वार्षिक शिखर सम्मेलन हुई है, ये कहाँ पे हुआ है? तो ये नई दिल्ली के अंदर हुआ है। नेक्स्ट है संभव और स्वावलंबन, ये संभव और स्वावलंबन जो है ये पहल है आ, किसके लिए है? तो ये प्लास्टिक कचरे की समस्या से निपटने के लिए सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय के द्वारा, सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय के द्वारा संभव और स्वावलंबन पहल की शुरुआत की गई है। किसके लिए? प्लास्टिक कचरे की समस्या से निपटने के लिए। नेक्स्ट है, कुछ योजनाएं दी हुई हैं और स्टेट का नाम दिया हुआ है, आइए चेक करते हैं। मातृशक्ति उद्यमिता योजना जो है ये हरियाणा सरकार का है, ये बिल्कुल सही है। कौशल्या मातृत्व योजना जो है ये छत्तीसगढ़ सरकार का है, ये भी बिल्कुल सही है। अम्मा बहिनी योजना जो है ये सिक्किम सरकार का है, ये भी बिल्कुल सही है। तो इसका आंसर जो हो जाएगा उपयुक्त सभी हो जाएगा। नेक्स्ट है झरोखा, झरोखा आप देख सकते हैं, झरोखा ये किस मंत्रालय के तहत इसका आयोजन किया गया है? तो संस्कृति मंत्रालय। झरोखा देखने से दिमाग में तो संस्कृति मंत्रालय आता है। झरोखा संस्कृति मंत्रालय और वस्त्र मंत्रालय, ये दोनों ने मिलकर झरोखा कार्यक्रम, झरोखा कार्यक्रम की शुरुआत की है। नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय फर्नीचर पार्क, जो देश का पहला अंतर्राष्ट्रीय फर्नीचर पार्क है, ये तमिलनाडु के अंदर बनाया जाएगा। नेक्स्ट है Skoch state of governance report 2021, Skoch state of governance report 2021 में जो प्रथम स्थान पे स्टेट है यानी राज्य है वो है आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट है women at work, women at work ये कार्यक्रम है कर्नाटक के सरकार का। नेक्स्ट है कन्या शिक्षा प्रवेश उत्सव, ये इस क्वेश्चन को थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा। कन्या शिक्षा प्रवेश उत्सव ये है क्या? तो ये जो हमारी बहनें लोग ड्रॉप आउट कर जाती हैं, किशोरियों जो होती हैं वो ड्रॉप आउट कर जाती हैं स्कूल से, उनको स्कूल में दोबारा वापस लाने के लिए कन्या शिक्षा प्रवेश उत्सव का शुभारंभ किया गया है। और ये किनके द्वारा किया गया है? तो महिला बाल विकास मंत्रालय, शिक्षा मंत्रालय और यूनिसेफ, ये तीनों मिलकर कन्या शिक्षा प्रवेश उत्सव का शुभारंभ किया है। एक बार इस क्वेश्चन को और समझ लेते हैं। कन्या शिक्षा प्रवेश उत्सव, जो हमारी किशोरियां, जो हमारी बहनें छोटी छोटी होती हैं, वो स्कूल से ड्रॉप आउट कर जाती हैं, इस उनको स्कूल में दोबारा वापस लाने के लिए ये इसका शुभारंभ किया गया है। और इसका जो शुभारंभ किया है वो महिला बाल विकास मंत्रालय, शिक्षा मंत्रालय और यूनिसेफ, इन तीनों ने मिलकर शुरुआत किया है। नेक्स्ट है ड्रोन स्कूल। ये भारत का पहला ड्रोन स्कूल है जो ग्वालियर के अंदर इसका उद्घाटन किया गया है, ग्वालियर के अंदर ड्रोन स्कूल। नेक्स्ट है एक स्टेट है, एक राज्य है, उसने घोषणा किया है कि एक ट्रिलियन डॉलर अर्थव्यवस्था वाला वो भारत का पहला राज्य बन जाएगा। ये कौन सा राज्य है? तो ये महाराष्ट्र है। महाराष्ट्र जो है ये घोषणा किया है कि एक ट्रिलियन डॉलर वाला वो भारत का पहला राज्य बन जाएगा। नेक्स्ट है इंद्रानी मेडिसिटी। इंद्रानी मेडिसिटी जो है ये भारत का पहला मेडिकल सिटी बनेगा। तो ये किस शहर में बनेगा? ये पुणे में बनेगा। नेक्स्ट है ग्यारहवें खेल महाकुंभ 2022, इसका उद्घाटन जो है हमारे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया है। इसका उद्घाटन इन्होंने कहाँ किया है इसका उद्घाटन? तो ये अहमदाबाद के अंदर इसका उद्घाटन उन्होंने किया है। नेक्स्ट है डेमोक्रेसी रिपोर्ट 2022। डेमोक्रेसी रिपोर्ट 2022 जो है ये वी डेम संस्था के द्वारा जारी किया जाता है। वी डेम संस्था के द्वारा डेमोक्रेसी रिपोर्ट 2022 जारी किया गया है। इसमें जो प्रथम स्थान पे है, प्रथम स्थान पे है स्वीडन। स्वीडन जो है ये प्रथम स्थान पे है। नेक्स्ट है, आप कमेंट्स में लिखकर बताइए कि इसमें अपना इंडिया जो है ये कितने नंबर पे है। नेक्स्ट है बाल बजट। बाल बजट, ये बाल बजट जो पेश किए हैं ये मध्य प्रदेश की सरकार ने बाल बजट को पेश किया है। नेक्स्ट है सुषमा स्वराज पुरस्कार। सुषमा स्वराज पुरस्कार देने की घोषणा की गई है हरियाणा के सरकार के द्वारा। हरियाणा के सरकार जो है सुषमा स्वराज जी के नाम पे पुरस्कार देंगी। नेक्स्ट है।
गौतम बुद्ध की शयन मुद्रा में, इस क्वेश्चन को ध्यान में रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के पर्पज से, चाहे वो किसी भी एग्जाम के हो। गौतम बुद्ध की शयन मुद्रा में दुनिया की सबसे लंबी प्रतिमा का निर्माण किस राज्य में किया जा रहा है? तो ये बिहार के अंदर किया जा रहा है। नेक्स्ट है यूपीआई वन टू थ्री पे, ये भी क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यूपीआई वन टू थ्री पे इसको लॉन्च किया है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने डिजिटल भुगतान के लिए। नेक्स्ट है साहित्य उत्सव। साहित्य उत्सव का जो आयोजन हुआ है ये कहाँ पे हुआ है साहित्य उत्सव का आयोजन? तो नई दिल्ली के अंदर साहित्य उत्सव का आयोजन किया गया है। नेक्स्ट है कोविफेंज। कोविफेंज, पहले कोविफेंज को समझिए कि कोविफेंज है क्या। कोविफेंज कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन है। ये कोई नॉर्मल वैक्सीन नहीं बल्कि प्लांट वेस्ट वैक्सीन है। इसको प्लांट से तैयार किया गया है कोविफेंज को, और इसके उपयोग इसके उपयोग की मंजूरी दी है कनाडा की सरकार ने। नेक्स्ट है आरोग्य वनम। आरोग्य वनम ये आयुर्वेद पौधे के महत्व को बताने के उद्देश्य से आरोग्य वनम का शुभारंभ किया गया है, उद्घाटन किया गया है। किनके द्वारा? तो हमारे राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के द्वारा। अब देखते हैं आरोग्य वन का उद्घाटन हमारे जो राष्ट्रपति है रामनाथ कोविंद, इन्होंने कहाँ किया है? तो ये नई दिल्ली के अंदर इन्होंने किया है। नेक्स्ट है स्त्री मनोरक्षा परियोजना। स्त्री मनोरक्षा परियोजना ये निमहांस संस्था, स्त्री मनोरक्षा परियोजना की शुरुआत जो है निमहांस संस्था और महिला बाल विकास मंत्रालय के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट है वायु शक्ति अभ्यास। वायु शक्ति अभ्यास ये भारतीय वायुसेना के द्वारा किया गया है। कहाँ पे किया गया है? क्वेश्चन के अंदर पूछ रहा है, तो राजस्थान में किया गया है। नेक्स्ट है भारत और अमेरिका। भारत और अमेरिका के बीच उन्नीसवीं सैन्य सहयोग की बैठक का आयोजन कहाँ हुआ है? तो ये आगरा के अंदर हुआ है। नेक्स्ट है the wealth report 2022। The wealth report 2022 इसको जारी करता है नाइट फ्रैंक। नाइट फ्रैंक एक संस्था है, इसी के द्वारा द वेल्थ रिपोर्ट 2022 जारी किया जाता है। और इसमें अरबपतियों की तीसरी सबसे बड़ी आबादी किस देश में है? क्वेश्चन के अंदर यह पूछा जा रहा है कि अरबपति लोग जो हैं इसमें तीसरी सबसे बड़ी आबादी जो है ये किस देश में रहती हैं? तो ये भारत के अंदर रहती हैं। अपना प्यारा भारत के अंदर अरबपतियों की तीसरी सबसे बड़ी आबादी रहती है। नंबर एक पे अरबपति में है अमेरिका, नंबर दो पे है चीन।
नेक्स्ट है शेन वार्न, ये काफ़ी अच्छा प्लेयर थे ऑस्ट्रेलिया के और इनका जो निधन हो गया है, ये ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर हैं शेन वार्न और इनका निधन हो गया है। नेक्स्ट है स्वचालित ट्रेन सुरक्षा प्रणाली, स्वचालित ट्रेन सुरक्षा प्रणाली, इसका जो नाम रखा गया है कवच रखा गया है। ये सिकंदराबाद में इसका सफल परीक्षण किया गया राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस के दिन। और राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस कब होता है? ये 4 मार्च को मनाया जाता है राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस। राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस 4 मार्च को मनाया जाता है और इसी दिन सिकंदराबाद में स्वचालित ट्रेन सुरक्षा प्रणाली का सफल परीक्षण किया गया, जिसका नाम क्या रखा गया है? कवच रखा गया है। नेक्स्ट है विश्व वन्य जीव दिवस 2022 मनाया गया। विश्व वन्य जीव दिवस ये प्रत्येक साल 3 मार्च को मनाया जाता है। विश्व वन्य जीव दिवस प्रत्येक साल 3 मार्च को मनाया जाता है। और 2022 का जो थीम है, थीम है 2022 का रिकवरी की स्पीसीज फॉर इकोसिस्टम रिस्टोरेशन है। नेक्स्ट है इकतीसवां दक्षिण पूर्व एशियाई खेल 2022, इकतीसवां दक्षिण पूर्व एशियाई खेल 2022 21 देश में आयोजित किया जाएगा, तो ये वियतनाम के अंदर आयोजित किया जाएगा। नेक्स्ट है smart manage electrical vehicle charging station, इसको आप याद कर लीजिए, smart managed electrical vehicle charging station ये कहाँ शुरू किया गया है? तो ये नई दिल्ली के अंदर शुरू किया गया है। किसके द्वारा? तो बीएसईएस के द्वारा। बीएसईएस के द्वारा smart manage electrical vehicle charging station की शुरुआत की गई है नई दिल्ली के अंदर। नेक्स्ट है, आइए यहाँ पे देखते हैं, कुछ तथ्य दिए हुए हैं, इसमें सत्य को पहचानना है कि कौन सा सत्य है। अंतर्राष्ट्रीय निशानेबाजी खेल आईएसएसएफ विश्व कप 2022 हुआ था, इसके संबंध में कुछ तथ्य दिए हुए हैं, तो आइए इनको पहचानते हैं। इनका जो आयोजन हुआ है ये मिस्र काहिरा में हुआ है, मिस्र की राजधानी काहिरा होती है, ये बिल्कुल सही है। भारत जो है 7 पदक के साथ पदक तालिका में प्रथम स्थान पे है, ये बिल्कुल सही है। 4 2 1 के साथ 4 स्वर्ण 2 रजत और 1 कांस्य के साथ, यहाँ पे लिखा भी हुआ है 4 स्वर्ण 2 रजत और 1 कांस्य पदक के साथ उन्होंने पहला स्थान हासिल किया था, ये बिल्कुल सही है। यानी ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, इसका उपयुक्त सभी इसका आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट है पांचवी संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सभा, ये कहाँ संपन्न हुआ है? तो नैरोबी में संपन्न हुआ है पांचवी संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सभा। नेक्स्ट है शीतकालीन उत्सव, ये 3 दिन मनाया गया है शीतकालीन उत्सव भारतीय सेना के द्वारा। तो पूछ रहा है कि इसका आयोजन कहाँ पे किया गया है? तो जम्मू कश्मीर के अंदर इसका आयोजन किया गया है। शीतकालीन उत्सव तीन तीन दिवसीय माने 3 दिन तक मनाया गया है शीतकालीन उत्सव भारतीय सेना के द्वारा, और इसका जो आयोजन हुआ है ये जम्मू कश्मीर के अंदर किया गया है।
नेक्स्ट है सागर परिक्रमा, सागर परिक्रमा कार्यक्रम। सागर परिक्रमा कार्यक्रम का जो पहला चरण है ये किस राज्य से शुरू किया गया है? तो ये गुजरात से शुरू किया गया है सागर परिक्रमा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के व्यू से, आप इसको ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है study in India, study in India 2022, इसकी जो बैठक हुई है ये कहाँ पे हुआ है? स्टडी इन इंडिया, तो इसकी बैठक ढाका के अंदर हुआ है। स्टडी इन इंडिया 2022 इसकी जो बैठक हुई है, इसका जो बैठक का आयोजन हुआ है ये कहाँ पे किया गया है? तो ये ढाका में किया गया है, क्वेश्चन के अंदर यही है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है आईसीसी महिला क्रिकेट विश्व कप 2022, जो एक पुरुष का होता है world cricket, world cup cricket का, और एक महिलाओं का होता है। तो महिला का जो वर्ल्ड क्रिकेट विश्व कप जो होंगे इसका आयोजन किस देश में किया गया है? तो न्यूजीलैंड में किया गया है। नेक्स्ट है भारत की पहली एम्बुलेंस सेवा किस शहर में शुरू की गई है? किसके लिए? जानवरों के लिए। जो जानवर सड़क पे रहते हैं, सड़क पे रहने वाले जानवरों के लिए भारत की पहली एम्बुलेंस सेवा शुरू की गई है, ये चेन्नई के अंदर शुरू की गई है। नेक्स्ट है सिलिनेक्स, सिलिनेक्स है, आइए इसको समझ लेते हैं। एस एल से श्रीलंका होता है, I N से इंडिया होता है, ई एक्स से एक्सरसाइज होता है। तो श्रीलंका इंडिया एक्सरसाइज, इसके जो नौवें संस्करण हुए हैं ये 7 मार्च को मनाया गया है और ये भारत और श्रीलंका के बीच में हुआ है। नेक्स्ट है कुछ पुस्तकें दी हुई हैं और इनके जो राइटर हैं ये दिए हुए हैं, तो आइए देखते हैं। द मिलेनियम योगी जो है ये कैप्टन दीपम चटर्जी का है, ये बिल्कुल सही है। उड़ान एक मजदूर बच्चे का मिथिलेश तिवारी का है, ये भी बिल्कुल सही है। The queen of Indian pop ये सृष्टि झा का है, ये बिल्कुल सही है, यानी उपयुक्त सभी इसके आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट है डीमेट खातों, डीमेट अकाउंट जो होता है, डीमेट अकाउंट, डीमेट अकाउंट को पंजीकृत करने वाला विश्व का पहला डिपॉजिटरी बन गया है। कितना? 60 मिलियन, 60 मिलियन से अधिक डीमेट अकाउंट को पंजीकृत किया है। कौन? तो ये कोई और नहीं, ये भारत का सेंट्रल डिपॉजिटरी सर्विस लिमिटेड के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट है mobile world congress, mobile world congress का आयोजन कहाँ किया गया है? तो मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस का आयोजन बार्सिलोना स्पेन में किया गया है। नेक्स्ट है ये Pandit Hariprasad Chaurasia life time achievement award, Pandit Hariprasad Chaurasia life time achievement award से किसे सम्मानित किया गया है? तो उस्ताद अमजद अली खान जी को सम्मानित किया गया है Pandit Hariprasad Chaurasia life time achievement award. आप कमेंट्स में लिखकर बताइए कि पंडित हरिप्रसाद चौरसिया जी क्या बजाते थे, क्या बजाते थे पंडित हरिप्रसाद चौरसिया जी और उस्ताद अमजद अली खान, ये दोनों क्या क्या मत कौन सा यंत्र बजाते थे, ये हमेशा एग्जाम्स के अंदर पूछा जाता है। तो आप कमेंट्स में लिखकर जरूर बताइए। और दोस्तों ये 50 क्वेश्चन जो है सेट एक का एंड होता है। तो।
Thank you for watching.